यूट्यूब चैनल PARIKSHA SAHPATHI में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। Good evening to all of you. मैं रितु। चलिए हम जो अपनी तैयारी कर रहे हैं यहाँ पर CTET का आज हम जो पेपर करेंगे CTET का पेपर सेकंड आपका है। तो जो मैथ साइंस वाला आपका पार्ट आता है, मैथ साइंस का ये आपका पेपर है। पेपर टू सिक्स टू एट जो आपका पेपर होता है, पेपर टू आपका है। ये जो पेपर हम करने वाले हैं ये पेपर आपका जुलाई में 2019 में आपका पेपर हुआ था। तो पूरा पेपर हम यहाँ पर पूरा सॉल्यूशन के साथ अपना पेपर करने जा रहे हैं। एक एक जो क्वेश्चन है, एक एक क्वेश्चन यहाँ पर करते हुए चलेंगे। तो आपको पता ही है प्रीवियस ईयर के पेपर आपके लिए कितने ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। तो पहला क्वेश्चन यहाँ पर आता है cdp से, जिसमें थर्टी क्वेश्चन आपके cdp के हैं। पहले क्वेश्चन में पूछा गया है कि नूर विद्यालय में अपना लंच बॉक्स लाना भूल गई तथा यह कहते हुए तान्या से उसका लंच साझा करने के लिए कहा, तुम्हें आज अपना लंच मेरे साथ साझा करना चाहिए क्योंकि कल मैंने तुम्हारे साथ अपना लंच साझा किया था, यानी शेयर किया था। लॉरेंस कोहलबर्ग के नैतिक विकास के सिद्धांत के अनुसार नूर का कथन डैश अभिविन्यास प्रारूप को अवस्था डैश अवस्था पर दर्शाता है। तो कौन सी अवस्था को ये दर्शाता है? ये अवस्था है आदान प्रदान परंपरागत, यानी एक्सचेंज कन्वेंशनल है, आदान प्रदान परंपरागत। ऑप्शन फोर्थ राइट हो गया। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेकंड, समाज में विभिन्न लिंगों के लिए उपयुक्त मानी जाने वाली प्रारूप प्रारूपिक विशेषताओं के बारे में जन सामान्य की अवधारणाओं को क्या कहते हैं? तो जन सामान्य की अवधारणाओं को क्या बोला जाता है? इस तरह की होती है आपकी जेंडर रूढ़िवादी, जो जेंडर स्टीरियोटाइप को रिप्रेजेंट करती है। ऑप्शन फोर्थ राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्ड, हाल ही में पाठ्यचर्या में ऐसी कहानियों को शामिल करने के लिए विवेकशील प्रयास किया गया है जिसमें पिता पिता जो है वो घर के कार्यों में लगा रहता है और माता साहसी गतिविधियों को करती है। यह कदम किस लिए महत्वपूर्ण है? तो ये जो कदम है किसके लिए महत्वपूर्ण है? ये कदम है यह जेंडर रूढ़िवादिता को समाप्त करता है। जो जेंडर स्टीरियोटाइप आपकी है उसको ये आपका समाप्त करता है, खत्म करता है। ऑप्शन सेकंड राइट हो जाएगा कि जो लड़के हैं वही सिर्फ कमा कर नहीं ला सकते, लड़कियां भी कमा कर ला सकते हैं। तो जेंडर स्टीरियोटाइप को ये एंड करती है, खत्म आपके करते हैं। ऑप्शन सेकंड इसमें राइट हो जाएगा। अब है नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन फोर्थ है कि वाइगोत्स्की के अनुसार जब एक वयस्क बच्चे के निष्पादन के वर्तमान स्तर को सहयोग द्वारा विस्तारित करता है तो इसे क्या कहते हैं? तो इसको क्या बोला जाता है? इसको बोला जाता है स्काफोल्डिंग, जो पार्ट होता है, ढांचा आपका होता है। ऑप्शन थर्ड राइट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है, जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत के अनुसार परिकल्पित निगमनात्मक तर्क किस अवधि में विकसित होता है? तो कौन सी अवधि में ये विकसित हुआ था? अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था। ऑप्शन फोर्थ राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, डैश के अनुसार बच्चों के चिंतन के बारे में सामाजिक प्रक्रियाओं तथा सांस्कृतिक संदर्भ के प्रभाव को समझना आवश्यक है। तो किसके प्रभाव को? लेव वाइगोत्स्की। ऑप्शन थर्ड आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन सेवन, पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत से निहितार्थ निकालते हुए ग्रेड छः से आठ के शिक्षक को अपनी कक्षा में क्या करना चाहिए? तो क्या करना चाहिए उसको? ऐसी समस्याएं प्रस्तुत करनी चाहिए जिसमें तर्क आधारित समाधान की आवश्यकता होती है। ऑप्शन सेकंड राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर एट है कि हावर्ड गार्डनर के बहुबुद्धि सिद्धांत के अनुसार तार्किक गणितीय बुद्धि वाले एक व्यक्ति की क्या विशेषताएं हो सकती है? तो एक व्यक्ति की जो विशेषता होगी वो क्या होगी? वो होगी कि पैटर्न को खोज की एवं तर्क की लंबी श्रृंखला को हल करने की क्षमता और संवेदनशीलता। ऑप्शन फोर्थ राइट होगा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर नाइन, वह प्रक्रिया जिसके द्वारा बच्चे आदतों, कौशलों, मूल्यों तथा अभिप्रेरणा को विकसित करते हैं और जो उन्हें समाज का जिम्मेदार एवं क्रियाशील सदस्य बनाते हैं उसे क्या कहा जाता है? तो उसको क्या बोला जाता है? सोशलाइजेशन बोला जाता है, समाजीकरण बोला जाता है। ऑप्शन फर्स्ट राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर टेन है कि मानव विकास के संदर्भ में आनुवंशिकता तथा पर्यावरण की भूमिका के बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? तो कौन सा कथन इसमें सही होगा? तो आनुवंशिकता एवं पर्यावरण दोनों एक जटिल पारस्परिक क्रिया के रूप में मानव विकास को प्रभावित करते हैं। ऑप्शन फोर्थ राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर इलेवन है कि एक प्रगतिशील कक्षा में, जो एक प्रगतिशील जो कक्षा होती है उसमें क्या होता है? प्रोग्रेसिव क्लासरूम में ये होता है कि विद्यार्थी के द्वारा ज्ञान की संरचना की जाती है। ऑप्शन फर्स्ट राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है कि सतत एवं समग्र मूल्यांकन में शामिल होता है। जो कंटिन्यूअस और कंप्रेहेंसिव इवैल्यूएशन होता है उसमें इंक्लूड क्या होता है? तो उसमें इंक्लूड होता है कि विविध प्रकार की रणनीतियों का प्रयोग करते हुए दोनों संरचनात्मक एवं संकल्पनात्मक आकलन का प्रयोग करना। ऑप्शन फोर्थ राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर थर्टीन है कि आपकी कक्षा के एक विद्यार्थी को विभिन्न स्रोतों से बार बार यह बताया गया कि उसके सामाजिक वर्ग के लोग शैक्षिक क्षेत्र में निम्न स्तरीय प्रदर्शन करते हैं। इस रूढ़िवादिता एवं परिमाणिक परिणामिक रूढ़िवादी आशंका के प्रभाव को कम करने के लिए एक शिक्षक को क्या पहल करनी चाहिए? तो जो एक शिक्षक होता है उसको क्या पहल यहाँ पर करनी चाहिए? तो शिक्षक को पहल करनी चाहिए विभिन्न सामाजिक वर्गों के रोल मॉडल से संबंधित कहानियों एवं उदाहरणों को प्रस्तुत करना चाहिए। ऑप्शन फोर्थ राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है एक समावेशी कक्षा में शिक्षक को क्या करना चाहिए? जो एक समावेशी शिक्षा होती है, इंक्लूसिव जो क्लासरूम होता है, समावेशी शिक्षा में जो कक्षा में जो शिक्षक होता है, जो टीचर होता है, उसको क्या करना चाहिए? यह विश्वास करना चाहिए कि प्रत्येक बच्चे में अपनी योग्यता एवं शक्ति के अनुसार सीखने की क्षमता होती है। यानी जितने भी क्लासरूम में अगर ट्वेंटी बच्चे हैं तो सबकी जो कैपेबिलिटी होती है, ये उसको विश्वास करना चाहिए टीचर को कि सबकी कैपेबिलिटी जो होती है वो अलग अलग होती है। तो हर कोई में क्या होता है, यानी सबकी जो मानसिक स्तर आपका होता है एक नहीं होता है, सबकी जो सीखने की क्षमता होती है अलग अलग आपकी होती है। ऑप्शन फर्स्ट इसमें राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, एक विद्यार्थी कक्षा में निम्नलिखित लक्षण प्रदर्शित करता है। कौन कौन सा लक्षण है कि पढ़ने के प्रति चिंता है, शब्दों या अक्षरों को पहचानने में उसको कठिनाई हो रही है, निम्न स्तरीय शब्दावली कौशल है, पहले पढ़े हुए पाठ को समझने या याद करने में उसको कठिनाई या डिफिकल्टी है। तो ये जो सूचक होता है, इंडिकेशन है, ये किसका इंडिकेशन दे रहा है कि अधिगम अशक्तता वाले विद्यार्थी के। ऑप्शन ए थर्ड जो होगा इसमें राइट आपका हो जाएगा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, एक शिक्षक एक समावेशी कक्षा में विशेष योग्यता वर्ग वाले अधिगमकर्ता की आवश्यकताओं को किस प्रकार से बता सकता है, संबोधित कर सकता है? तो किस प्रकार संबोधित करेगा? अत्यधिक लिखित गृह कार्य देना तथा उत्तरों को अन्य प्रभावशाली विद्यार्थियों से नकल करने पर दबाव डालना। ऑप्शन थर्ड राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है कि एक शिक्षिका अपनी कक्षा में सृजनात्मक विद्यार्थियों को किस प्रकार से प्रोत्साहित कर सकती है? जो प्रोत्साहित है वो कैसे करेगी? देखिए क्वेश्चन सिक्सटीन का जो राइट आंसर था हमारा ऑप्शन फोर था कि प्रत्येक विद्यार्थी के अधिगम के सशक्त पक्षों एवं कमजोरियों के विश्लेषण के आधारों पर विशिष्ट अधिगम उद्देश्यों को विकसित करता है। अब आता है क्वेश्चन सेवनटीन था हमारा, तो इसका राइट आंसर क्या था इसमें है कि अनेक परिप्रेक्ष्यों को प्रोत्साहित करके तथा मूल विचारों को महत्व देकर। ऑप्शन थर्ड राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर एटीन है कि निम्नलिखित में से कौन सा कारक कक्षा में सार्थक अधिगम का पक्ष लेता है? तो कौन सा सार्थक अधिगम का पक्ष लेगा? वो होगा आपका विषय वस्तु तथा बच्चों के संपूर्ण कुशल क्षेम एवं अधिगम के प्रति सच्चा सरोकार रखना। ऑप्शन फोर्थ राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है कि निम्नलिखित में से कौन सा प्रभावशाली समस्या समाधान रणनीति का एक उदाहरण है? तो रणनीति का जो उदाहरण है वो क्या होगा? वो होगा कि साधन साध्य विश्लेषण, समस्या को अनेक उपलक्ष्यों में विभाजित करना। ऑप्शन फोर्थ राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है कि निम्नलिखित में से कौन सी शिक्षण अधिगम के लिए एक प्रभावशाली शिक्षण प्रणाली नहीं है? तो जो प्रणाली नहीं होगी वो है कि दिए गए ज्ञान को दोहराने पर केंद्रित ध्यान केंद्रित करना। ऑप्शन फोर्थ राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है ट्वेंटी वन क्वेश्चन कि शिक्षक कक्षा में पढ़ने में ध्यान न देने वाले बच्चों से किस प्रकार का बर्ताव कर सकते हैं? तो जो बर्ताव होगा वो किस तरह का वो कर सकता है? वो बर्ताव है कि उनसे बात करके तथा उनकी अरुचि का कारण बनने जानने की कोशिश करके। ऑप्शन थर्ड राइट हो जाएगा।
नेक्स्ट है ट्वेंटी टू क्वेश्चन कि संरचनावादी उपागम बताता है कि डैश ज्ञान की संरचना के लिए अत्यंत आवश्यक है। तो अत्यंत आवश्यक क्या होता है? विद्यार्थी का पूर्व ज्ञान, ऑप्शन फर्स्ट राइट होगा। नेक्स्ट है ट्वेंटी थ्री क्वेश्चन कि बच्चे अनेक घटनाओं के बारे में सहजानुभूत सिद्धांत की संरचना करते हैं, इस पृष्ठभूमि में एक शिक्षक को क्या करना चाहिए? तो एक जो शिक्षक होता है उसको यहाँ पर क्या करना चाहिए? तो शिक्षक को संवाद के द्वारा बच्चों की इन अवधारणाओं को चुनौती देनी चाहिए, चैलेंज देना चाहिए, ऑप्शन फर्स्ट राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है ट्वेंटी फोर क्वेश्चन कि संज्ञान एवं संवेग के बीच किस प्रकार का संबंध होता है? तो संबंध किस प्रकार का है? द्विदिशीय होता है, दोनों के बीच एक गतिशील पारस्परिक क्रिया होती है, ऑप्शन फोर्थ राइट होगा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव कि निम्नलिखित में से कौन से कारक अधिगम को प्रभावित करते हैं? तो कौन से वो फैक्टर होते हैं जो अधिगम को क्या करते हैं, प्रभावित करते हैं? तो सबसे पहले इसमें है विद्यार्थी की अभिरुचि, बिल्कुल सही है। विद्यार्थी का सांवेगिक स्वास्थ्य, ये भी आपका सही होगा। शिक्षा शास्त्र रणनीतियाँ, ये भी सही है। चौथा है विद्यार्थी का सामाजिक एवं सांस्कृतिक संदर्भ, ये भी आपका सही होगा। यानी चारों के चारों आपके सही दिए गए हैं, ऑप्शन फोर्थ राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है ट्वेंटी सिक्स, निम्नलिखित में से क्या ज्ञान के सार्थक संरचना की प्रक्रिया का एक महत्वपूर्ण पहलू है? तो महत्वपूर्ण पहलू क्या होता है? सामाजिक पारस्परिक क्रिया, ऑप्शन फर्स्ट राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है ट्वेंटी सेवन क्वेश्चन, जब विद्यार्थी पुरस्कार पाने की इच्छा से बार बार किसी गतिविधि को करने का निर्णय लेते हैं, जैसे कि एक प्रयोग का नियोजन एवं संचालन करना जो कि प्रत्यक्ष रूप से उस गतिविधि से संबंधित नहीं है, जैसे कि एक स्टोर या बैज प्राप्त करता है, ऐसी स्थिति में क्या संभावना उत्पन्न होती है? तो ऐसी स्थिति में जो पॉसिबिलिटी रहती है वो किसकी पॉसिबिलिटी रहती है कि अधिगम के प्रति भौतिकवादी अभिवृत्ति का विकास, ऑप्शन फर्स्ट राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी एट, बाल्यावस्था की अवधारणा से क्या अभिप्राय है? तो क्या अभिप्राय होता है? अभिप्राय है कि समकालीन सामाजिक संरचनावादी मनोवैज्ञानिक के अनुसार यह एक सामाजिक संरचना है, ऑप्शन सेकंड राइट हो जाएगा। नेक्स्ट ट्वेंटी नाइन क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी मध्य बाल्यावस्था की विशेषता है? तो मध्य बाल्यावस्था की विशेषता क्या है कि बच्चे तार्किक एवं मूर्त रूप से सोचना प्रारंभ कर देते हैं, ऑप्शन थर्ड राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है अब आपका question number thirty, last question है cdp का कि परिवार एवं पास पड़ोस, जो आपके आस पड़ोस का बच्चों के समाजीकरण की कौन सी होती है, यानी प्राथमिक एजेंसियां होती है, सो प्राइमरी सोशलाइजेशन आपका होता है, ऑप्शन थर्ड, ऑप्शन सेकंड इसका राइट हो जाएगा। अब चलते हैं मैथ का सेक्शन। अब आपका आता है सब्जेक्ट वाला पार्ट, जिसमें साठ क्वेश्चन आपके आते हैं गणित और विज्ञान के, मैथ और साइंस के आपके साठ क्वेश्चन यहाँ पे बनेंगे। तो पहला है क्वेश्चन नंबर थर्टी वन कि पूर्णांक को एक से सौ तक के मध्य अभाज्य युग्मों की संख्या क्या है? तो युग्मों की संख्या कितनी होगी? आठ आपकी होगी, ऑप्शन फोर्थ राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी टू कि यदि इक्कीस एक सौ अड़सठ बराबर आपका है two A two A into three B into seven C है, जहां ए बी तथा सी प्राकृत संख्या है, तो four A minus five B plus C का मान क्या होगा। तो वैल्यू पूछी गई है, वैल्यू कितनी होगी, थ्री आपकी आएगी, ऑप्शन फोर्थ राइट हो जाएगा। नेक्स्ट थर्टी थ्री क्वेश्चन है कि माना कि x एक वह सबसे छोटी संख्या है जिसे आठ बारह बीस अट्ठाईस पैंतीस से भाग देने पर प्रत्येक दशा में पाँच शेष रहता है, तो x के अंकों का योग होगा। तो x के अंकों का योग क्या आता है, सत्रह आता है, ऑप्शन फोर्थ राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी फोर कि संख्याओं पचास इकसठ बानवे एक सौ सत्रह में से प्रत्येक में से कौन सी संख्या घटाई जाए ताकि इस प्रकार इसी क्रम में प्राप्त संख्याएं समानुपात में हो जाए। तो कौन सी होनी चाहिए, समानुपात में होनी चाहिए सत्रह, ऑप्शन सेकंड राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव है कि रुपए सत्रह सौ दस की एक राशि ए बी तथा सी में इस प्रकार बांटी जाती है कि ए का चार गुना बी का छह गुना तथा सी का नौ गुना बराबर है, तो ए और सी में क्या अंतर होगा। तो ए और सी में अंतर क्या आता है, तो अंतर इसमें आएगा चार सौ पचास रुपये का, ऑप्शन सेकंड राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है थर्टी सिक्स क्वेश्चन कि टोकरी हो, जो टोकरी होती है उसमें ए और बी में रखे फलों की संख्या में सात रेशो नौ का अनुपात है। यदि टोकरी ए में से छः फल निकाल कर टोकरी बी में डाल दिया जाए तो यह अनुपात एक रेशो तीन हो जाता है। तो ए और बी में पूछा गया कि कुल कितने फल हो गए, तो ए और बी में कितने फल आते हैं, बत्तीस आपके आएंगे, ऑप्शन सेकंड राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है थर्टी सेवन क्वेश्चन कि जो ट्रायंगल है ए बी सी और ट्रायंगल ए डी बी का उभयनिष्ठ आधार ए बी है और दोनों त्रिभुज ए बी के एक और स्थित है, तो जो डी ए है लैम्डा ए बी और C B lambda A B तथा ए सी बराबर बी डी है, तो निम्न में से कौन सा आपका सत्य होगा। तो सत्य कौन सा होगा, जो आपका है कि triangle A B C triangle B A D, option third इसमें राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है थर्टी एट क्वेश्चन है, चार त्रिभुजों की भुजाएं नीचे दी गई है। तो चार त्रिभुज की जो भुजाएं हैं वो आपको नीचे दी गई है, जैसे इसमें है बाईस सेंटीमीटर, बीस सेंटीमीटर, बाईस सेंटीमीटर, चौबीस सेंटीमीटर, दूसरा है पंद्रह सेंटीमीटर, बत्तीस सेंटीमीटर, सैंतीस सेंटीमीटर, तीसरा है ग्यारह सेंटीमीटर, साठ सेंटीमीटर, इकसठ सेंटीमीटर, चौथा है उन्नीस सेंटीमीटर, चालीस सेंटीमीटर और इकतालीस सेंटीमीटर। तो इनमें से कौन सा समूह समकोण त्रिभुज बनाता है, तो कौन सा वो ग्रुप है जो समकोण त्रिभुज को बनाता है, राइट एंगल को यहाँ पर बनाएगा, तो कौन सा बना रहा है, ये ग्यारह दस, ग्यारह साठ और इकसठ वाला, ऑप्शन थर्ड इसमें राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है थर्टी नाइन क्वेश्चन, किसी त्रिभुज के कोण तीन रेशो पाँच रेशो सात रेशो नौ के अनुपात में है, चतुर्भुज के सबसे छोटे तथा सबसे बड़े कोण का अंतर क्या होगा। तो कोण जो है, जो एंगल है उसका अंतर पूछा गया है, नाइन्टी डिग्री आपका आएगा, ऑप्शन फोर्थ राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है फोर्टी क्वेश्चन, किसी त्रिभुज का परिमाप बारह सेंटीमीटर है, यदि इसकी सभी भुजाओं की लंबाई सेंटीमीटर में पूर्णांकों में तो इस प्रकार के कितने विभिन्न त्रिभुज संभव हो गए? तो त्रिभुज कितने पॉसिबल आपके हैं? तीन पॉसिबल हो गए, ऑप्शन सेकंड राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 41 है कि एक घनाभाकार गोदाम की लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई क्रम से छप्पन मीटर, बयालीस मीटर और दस मीटर है। इसके अंदर अधिकतम कितने घनाभाकार डिब्बे रखे जा सकते हैं? यदि प्रत्येक डिब्बे की लंबाई 2.8 मीटर, 2.5 मीटर इंटू 70 सेंटीमीटर आपकी है, तो राइट आंसर हो जाएगा इसमें अड़तालीस सौ, ऑप्शन थर्ड राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है 42 क्वेश्चन, किसी लंब वृत्तीय बेलन के आधार की परिधि 528 सेंटीमीटर है और इसकी ऊंचाई 2 मीटर है। बेलन का आयतन है पाई बराबर बाईस बटे सात आपको लेना है, तो पाई की जो वैल्यू लेनी है वो बाईस बटे सात आपको लेनी है। तो इसका आंसर क्या आएगा? इसका आंसर आता है 4.4352 metre cube, option third right होगा। नेक्स्ट है 43 क्वेश्चन, किसी त्रिभुज का क्षेत्रफल जो है वो 227.2 सेंटीमीटर स्क्वायर है और इसके एक विकर्ण पर उसके सम्मुख शीर्षों से डाले गए लंबों की जो लंबे है उसकी जो लंबाई होगी, हाइट है वो 7.2 सेंटीमीटर तथा 8.8 सेंटीमीटर है। तो इसके विकर्ण की लंबाई क्या होगी? जो विकर्ण है, जो डायगोनल होता है उसकी लेंथ यहाँ पर पूछी गई है, तो डायगोनल की लेंथ कितनी होगी? वो होती है 28.4 सेंटीमीटर, ऑप्शन सेकंड राइट है। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 44 है कि यदि फाइव क्वेश्चन में आपका ब्रैकेट में है three x plus four minus eight bracket है six x plus seven equal nine x minus eight है, तो x square minus two x plus one की वैल्यू आपको बतानी है, मान बताना है कि कितना आएगा, पच्चीस बटे नौ आएगा, ऑप्शन फोर्थ राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है 45 क्वेश्चन, जब ए के बराबर एक है, बी की वैल्यू हमें तीन दी गई है माइनस की और सी की वैल्यू माइनस के दो दिए गए हैं, तो ए ब्रैकेट है a plus b square plus c plus b square bracket है a square plus b square plus c square minus c bracket है ए प्लस बी स्क्वायर का वैल्यू पूछी गई है कि तो इसका जो मान होगा वो क्या आएगा, तो इसका मान आता है एक सौ चौवन, ऑप्शन सेकंड राइट हो जाएगा। नेक्स्ट 46 क्वेश्चन है, व्यंजक आपको दिया गया है, जो एक्सप्रेशन है व्यंजक है कि x minus y x square plus x y plus y square plus bracket x plus y bracket है x square minus x y plus y square bracket close minus x plus y x square minus y square के बराबर है। तो ये कौन सा होगा, इसमें आएगा कि एक्स के क्यूब प्लस वाई के cube plus x y y minus x, option third right हो जाएगा। नेक्स्ट 47 क्वेश्चन है, निम्न आंकड़ों के लिए माध्यक, बहुलक और परिसर का माध्य क्या होगा, यानी मीन, मीडियम, मोड और रेंज आपको दी गई है। तो इसमें पूछा गया है तो इसका जो परिसर का जो माध्य है वो क्या होगा, तो माध्य जो संख्या आपको दी गई है इसमें है ग्यारह पच्चीस जीरो आठ पच्चीस तीस चवालीस पचास तीस अट्ठारह बीस सत्रह ग्यारह नौ चौबीस पच्चीस और उनतीस। तो इन संख्या का आपको मीन, मीडियम और जो मोड है वो आपसे पूछा गया है। तो क्या आएगा इसमें, जो राइट आंसर आएगा थर्टी थ्री आपका आएगा, ऑप्शन थर्ड राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है 48, एक गणितीय प्रमेय है, तो एक जो गणितीय प्रमेय है तो मैथमेटिकल थ्योरम ही, तो वो क्या होगी कि एक कथन जिसे अभिग्रहितों की तर्कसंगत युक्तियों द्वारा सिद्ध किया गया है, ऑप्शन फर्स्ट राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है 49 क्वेश्चन, वस्तुएं जो कि एक समान वस्तुओं के बराबर है वे एक दूसरे के बराबर होगी। यह अभिगृत जो अंकगणित व बीजगणित का आधार दिया है, ये हो जाएगा यूक्लिड ने। यूक्लिड जो है ऑप्शन फर्स्ट राइट हो जाएगा। नेक्स्ट फिफ्टी क्वेश्चन है, गणित में अंतःविषयकता को प्रोत्साहित करने के लिए निम्नलिखित में से किसे आकलन योजना के रूप में उपयोग किया जा सकता है? जैसे आपका परियोजना हो गया, जो प्रोजेक्ट है बिल्कुल सही है, क्षेत्र भ्रमण, फील्ड ट्रिप ये भी आपका सही होगा, वर्णन अभिलेख और रोंग और ओलंपियाड ये भी रोंग, तो ए और बी इसमें सही होगा, ऑप्शन फर्स्ट राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है फिफ्टी वन क्वेश्चन, किस विधि से यह सिद्ध किया जाता है कि दो समपूर्णांकों का योग सदैव सम होता है? तो कौन सी विधि है वो? प्रत्यक्ष उपपत्ति, option first right, option second right होगा, डायरेक्ट प्रूफ। नेक्स्ट फिफ्टी टू क्वेश्चन है कि गणित के उच्च प्राथमिक स्तर पर निम्नलिखित में से किन कौशलों को प्रोत्साहित किया जाता है? तो कौन कौन से कौशल को प्रोत्साहित किया जाएगा? जैसे मानस दर्शन हो गया, बिल्कुल सही है, पक्षांतरण होगा ये भी सही है, कंठस्थ करना ये भी, ये आपका गलत हो गया, और सामान्यकरण सही होगा, अनुमान लगाना ये भी आपका सही होगा। तो इसमें ए बी डी आपका सही होगा, सी को छोड़कर बाकी चारों आपके सही है, तो ऑप्शन फर्स्ट राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है 53 क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से किस कार्य से विद्यार्थियों में विवेचनात्मक विचारों के विकास की संभावना न्यूनतम होगी? तो किसमें न्यूनतम है कि एक लंबवृत्त बेलन का आयतन ज्ञात कीजिए जिसकी त्रिज्या 3.5 सेंटीमीटर और ऊंचाई 10 सेंटीमीटर है, ऑप्शन फोर्थ राइट होगा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 54 है कि राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा एनसीएफ 2005 की अनुशंसा के अनुसार सभी के लिए गणित उपलब्ध कराने का व्यापक उद्देश्य निम्नलिखित में से किसे किससे संरेख आपका है? तो किससे संरेख होगा ये पूछा गया है। तो किससे संरेख होगा? विभिन्न क्षेत्रों और विभिन्न सामाजिक समूहों वाले गणितज्ञों के योगदानों की विशेषताओं पर बल देना चाहिए, ऑप्शन थर्ड राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है 55 क्वेश्चन कि गणितीय कक्षा कक्ष को प्रभावी बनाने के लिए निम्नलिखित में से क्या प्रभावी है? तो प्रभावी क्या होगा? एक प्रश्न को हल करने के लिए विभिन्न तरीकों को प्रोत्साहित करना, यानी एक प्रश्न को जो उसका सॉल्यूशन होता है वो कई तरह से आपका निकल सकता है, उसको इंकरेज करने के लिए ऑप्शन थर्ड राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 56 कि आयतन के मापन के शिक्षण और अधिगम संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया वांछनीय है? तो कौन सी वो प्रोसेस होता है जो वांछनीय आपका है? विद्यार्थियों को विभिन्न आकृतियों के आयतन के परिकलन हेतु प्रयासों की कल्पना के लिए प्रोत्साहित करना, ऑप्शन फोर्थ राइट है। नेक्स्ट है 57 क्वेश्चन कि पियाजे के अनुसार बच्चों की दिक्स्थान की समझ के लिए निम्नलिखित में से क्या सही नहीं है? तो जो सही नहीं है वो पूछा गया। जैसे ज्यामितीय बोध की प्रगति ऐतिहासिक क्रम में होती है, ना कि तर्कसंगत क्रम में, ऑप्शन सेकंड राइट होगा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 58 यदि माइनस के बारह गुना माइनस के तीन प्लस बीस भाग आपका माइनस के चार माइनस माइनस के चौबीस भाग आठ माइनस सोलह भाग दो माइनस दो आठ इक्वल है बराबर आपके है कि माइनस के अट्ठाईस भाग सत्ताईस प्लस एक्स है, तो एक्स का मान पूछा गया है, तो एक्स की वैल्यू कितनी आएगी, फोर्टी सिक्स आपके आएगी, ऑप्शन थर्ड राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है फिफ्टी नाइन क्वेश्चन, यदि आठ अंकों वाली संख्या तीस एक्स जीरो आठ छः सात वाई अट्ठासी से विभाज्य है तो थ्री एक्स प्लस वाई का मान क्या होगा, तो थ्री एक्स प्लस वाई की जो वैल्यू है वो क्या आएगी, वैल्यू आती है आपकी पाँच, ऑप्शन सेकंड राइट होगा। नेक्स्ट है सिक्सटी क्वेश्चन, मैथ का आपका लास्ट क्वेश्चन है कि छः सही दो बटे तीन भाग दो सही एक बटे दो गुना तीन सही तीन बटे चार माइनस पाँच सही एक बटे दो गुना चार सही एक बटे चार प्लस एक बटे दो एक सही दो बटे तीन ब्रैकेट आपका है सात बटे आठ प्लस तीन बटे चार गुना दो बटे तीन है, तो उसका जो मान है वो क्या आएगा, तो मान आता है माइनस के ग्यारह सही एक बटे बारह, ऑप्शन फर्स्ट राइट हो जाएगा। अब आपका जो पार्ट आएगा साइंस वाला सेक्शन आपका आता है विज्ञान का, तो तीस क्वेश्चन अब आपके साइंस से आएगा। तो पहला क्वेश्चन है सिक्सटी वन कि एक्स वह रसायन है जो हमारे आमाशय में उपस्थित है तथा भोजन के पाचन के लिए आवश्यक है। जब एक्स आधिक्य में स्रावित होता है तो यह अपाचन जैसी स्वास्थ्य समस्या उत्पन्न करता है। वाई वह रसायन है जिसका उपयोग ऐसी ही परिस्थिति में उपचार के लिए किया जाता है। एक्स और वाई क्या होगा, तो एक्स और वाई पूछा गया है कि एक्स और वाई यहाँ पर क्या है, तो एक्स जो है वो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल होता है और वाई मिल्क ऑफ मैग्नीशिया है, ऑप्शन थर्ड राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 62 कि निम्नलिखित में से किस प्रक्रिया में बैक्टीरिया जीवाणु का उपयोग नहीं होता है। तो देखिए दही बनाने में भी आपका जो बैक्टीरिया होता है उसका यूज किया जाता है। गन्ने के रस के किण्वन में जो गन्ने का रस आपका होता है यानी शुगर केन जो जूस होता है उसका फर्मेंटेशन के लिए भी आपका जो जीवाणु होता है बैक्टीरिया की जरूरत पड़ती है। उसके साथ साथ जो नाइट्रोजन फिक्सेशन होता है वहाँ पर भी आपका जो बैक्टीरिया होता है उसका यूज किया जाता है, लेकिन ये आपका जो उपयोग नहीं होता तो किसमें, डबल रोटी पकाने में, तो ऑप्शन सेकंड आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 63, निम्नलिखित में से कौन सा अन्य से भिन्न है, जो डिफरेंट आपको दिख रहा है। वनोन्मूलन यानी डिफोरेस्टेशन आपका है, मरुस्थलीकरण आपका डेसर्टिफिकेशन है और अपरदन एरोजन, तो जिसमें यानी ये सारी चीजें क्या हो रही है, डी ये आपका तो जो अलग है जिसमें कंजर्व, इनमें क्या करना है कंजर्वेशन, जो कि कंजर्व करना, किसी का संरक्षण करना, उसको बचाना, तो ऑप्शन फोर्थ इसमें डिफरेंट आपका है। नेक्स्ट है सिक्सटी फोर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है, तो कौन सा कथन है जो सही नहीं दिया गया, क्रिस्टलीकरण एक रासायनिक परिवर्तन है, ऑप्शन फोर्थ राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है सिक्सटी फाइव क्वेश्चन, कणों के साइज आकार के अनुसार कौन सा आरोही क्रम को निरूपित करता है, तो आरोही क्रम में आपको कौन सा दिया गया है असेंडिंग ऑर्डर में, तो इसमें हो जाएगा कि मृत्तिका, गाद, रेत, बालू, बजरी, चट्टान, ऑप्शन सेकंड राइट है। नेक्स्ट सिक्सटी सिक्स क्वेश्चन है, मछली मत्स्य में क्लोम गिल का कार्य क्या होता है, तो गिल का कार्य पूछा गया है कि गिल का कार्य होता है तो जल में उपस्थित विलीय घुलनशील ऑक्सीजन अवशोषित करना, ऑप्शन थर्ड राइट होगा। नेक्स्ट है सिक्सटी सेवन क्वेश्चन, यदि संयोजक तार नहीं है तो विद्युत परिपथ को पूरा करने के लिए निम्नलिखित में से किसका उपयोग किया जा सकता है, तो किसका उपयोग किया जाएगा, ब्लेड का, ऑप्शन फोर्थ राइट हो जाएगा।
नेक्स्ट है 68 क्वेश्चन, मंजुला समतल दर्पण में अपने प्रतिबिंब का प्रेक्षण कर रही है, उसकी दर्पण से दूरी 5 मीटर है, वह दर्पण की ओर 1 मीटर चलते हैं, अब उसकी ओर दर्पण में बने उसके प्रतिबिंब के बीच की दूरी है, तो बीच की दूरी कितनी होगी, 8 मीटर होगी। ऑप्शन थर्ड राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है 69, कोई लोलक 3 सेकंड में 10, जो कोई भी लोलन आपका होता है, यानी जो लोलन या लोलक किसे बोला जाता है, जो पेंडुलम आपका होता है, तो पेंडुलम जो होता है वो 3 सेकंड में 30 दोलन करता है। नीचे दी गई कथनों में से आपको सही कथन आपको चुनना है, क्या करना है, सही जो आपको स्टेटमेंट है वो इसमें चुनना है। तो इसका आवृतकाल 0.1 सेकंड तथा आवृत्ति 10 हर्ट्ज आपका होता है, 10 हर्ट्ज आपका होता है। ऑप्शन सेकंड राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है 70 क्वेश्चन, गलत कथन यहाँ पर आपको पहचानना है। तो गलत कथन कौन सा है, बाल जो बॉल बेयरिंग का उपयोग मशीनों के भागों के बीच में घर्षण में वृद्धि करने के लिए किया जाता है। ऑप्शन फर्स्ट राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है 71 क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा कथन या कथन सत्य आपका है। तो सत्य कथन कौन सा होगा, देखिए इसमें जिंक कॉपर सल्फेट विलयन से कॉपर को विस्थापित कर सकता है। ऑप्शन जो बी है आपका राइट हो जाएगा, तो ऑप्शन सेकंड इसमें राइट होगा। नेक्स्ट 72 क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से सही कथन आपको पहचानना है। तो सही स्टेटमेंट यहाँ पर आपको पहचाननी होगी। तो सही स्टेटमेंट क्या है, प्रयोगशाला थर्मामीटर का प्रेशर डॉक्टरी थर्मामीटर से अधिक होता है। ऑप्शन फोर्थ राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है 73 क्वेश्चन, गलत कथन यहाँ पर आपको पहचानना होगा। तो गलत स्टेटमेंट है कि बायोगैस का कैलोरी मान ऊष्मा मान एलपीजी के कैलोरी मान ऊष्मा मान से अधिक है। ऑप्शन थर्ड राइट होगा। नेक्स्ट है 74 क्वेश्चन, कोई बस अपनी यात्रा के पहले 12 मिनट 50 किलोमीटर पर आवर की चाल से और अगले 18 मिनट 40 किलोमीटर पर आवर की चाल से चलती है। इस समय की अवधि में बस कुल कितनी दूरी तय करती है, तो वो करेगी 22 किलोमीटर। ऑप्शन सेकंड राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है 75 क्वेश्चन, निम्नलिखित में से गलत कथन आपको पहचानना है। तो सभी आवृत्ति गतियाँ वृत्तुल वृत्त गतियाँ होती है, तो ऑप्शन फोर्थ इसमें राइट हो जाएगा 75 में। नेक्स्ट आता है 76 क्वेश्चन, समतल दर्पणों में, समतल दर्पण कैसे होते हैं, जो प्लेन मिरर आपके होते हैं, जहां आप घरों में भी जो प्लेन मिरर आप यूज करते हो, तो समतल दर्पणों में बनने वाला जो प्रतिबिंब होता है, तो प्रतिबिंब इसमें पूछा गया है कि जो इमेज आपकी बनती है उसके संबंध में नीचे दिए गए कौन सा कथन आपका सत्य होगा। तो सत्य कथन यहाँ पर आपको बताना है। पहला कि प्रतिबिंब सीधा बनता है, बिल्कुल सही आपका है। प्रतिबिंब वास्तविक होता है, रॉन्ग। फिर ऐसी प्रतिबिंब पार्श्व प्रतिवर्तित होता है, ये भी आपका सही है। प्रतिबिंब का साइज बिंब के साइज से के बराबर होता है, ये भी आपका सही, ये आपका इसमें जो स्टेटमेंट आपकी है सही आपकी है। तो इसमें ए सी डी आपका सही होगा, ऑप्शन सेकंड राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है 77 क्वेश्चन, निम्नलिखित में से क्या विज्ञान की प्रकृति के संदर्भ में सही नहीं है? तो विज्ञान तत्वों के समुच्चय के समतुल्य है, ऑप्शन फोर्थ राइट होगा। नेक्स्ट है 78 क्वेश्चन, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या 2005 के अनुसार अच्छी विज्ञान शिक्षा नहीं होनी चाहिए, तो बच्चे के प्रति निष्ठा, ऑप्शन सेकंड राइट होगा। नेक्स्ट आता है 79 कि एक अच्छी विज्ञान शिक्षा पाठ्यचर्या के निम्नलिखित में से कौन सी वैधता की संतुष्टि क्रियाकलाप और प्रयोग द्वारा होती है? प्रक्रियात्मक, ऑप्शन फोर्थ राइट होगा। नेक्स्ट आता है 80 क्वेश्चन, कि जो अनु है वो कक्षा आठ के बच्चों को शैक्षिक भ्रमण के लिए लेकर जाती है। इस क्रियाकलाप के लिए निम्नलिखित में से क्या सबसे अधिक उपयुक्त उद्देश्य हो सकता है? तो उपयुक्त उद्देश्य क्या होगा ये इसमें पूछा गया है। ए, यह बच्चों के मध्य अंतःक्रिया को प्रेरित करता है, बिल्कुल सही है। ठोस अनुभवों के द्वारा प्रक्रिया कौशलों को बढ़ावा देता है, ये भी सही है। सी, यह बच्चों के अवलोकन कौशलों को बढ़ाता है, ये भी आपका सही है। डी, यह शिक्षक और कक्षा की एक लय को तोड़ता है, रोंग। तो इसमें ए बी सी आपका सही होगा, पहले तीन स्टेटमेंट आपकी सही है। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन 81 कि निम्नलिखित में से क्या उच्च प्राथमिक स्तर पर विज्ञान शिक्षा का उद्देश्य नहीं होना चाहिए? तो उद्देश्य क्या नहीं होना चाहिए? अवधारणाओं की पाठ्य पुस्तक या परिभाषाओं पर बल देना, ऑप्शन फोर्थ राइट होगा। नेक्स्ट आता है 82 क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से क्या बच्चों में समालोचनात्मक चिंतन को बढ़ावा दे सकता है? तो बढ़ावा क्या देगा? बढ़ावा देता है कि बच्चों को समूह में आपस में चर्चा और इसके उपरांत बड़े समूह में साझा करने को कहना, ऑप्शन थर्ड राइट होगा। नेक्स्ट है 83 क्वेश्चन कि एक शिक्षक कक्षा का आरंभ एक दिए गए भोजन के नमूने में मंड का रासायनिक परीक्षण का प्रदर्शन करके करता है। उपयुक्त कथन में रेखांकित सबसे संबोधित संज्ञानात्मक प्रक्रिया है। तो संज्ञानात्मक जो प्रक्रिया है वो क्या होगी? अनुप्रयोग करना, ऑप्शन थर्ड यानी अप्लाइंग, ऑप्शन थर्ड राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है 84 क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से कौन सी गतिविधि बच्चों में सक्रिय अधिगम का प्रावधान नहीं करेगी? तो जो प्रावधान नहीं करते है वो है कक्षा में व्याख्यान सुनना, ऑप्शन फोर्थ राइट होगा। नेक्स्ट आता है 85 क्वेश्चन कि विज्ञान में निम्नलिखित में से किसके द्वारा सीखने में कमी का पता लगाया जाता है? तो किसमें कमी का पता किसमें लगाया जाएगा? अवधारणा मानचित्र में, वर्णन अभिलेख में, पोर्टफोलियो में। तो और सत्र अंतर उपलब्धि परीक्षण गलत। तो इसमें एबीसी आपका सही होगा, ऑप्शन थर्ड राइट होगा। नेक्स्ट आता है 86 क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से कौन सा साधन अवलोकन आधारित है? तो अवलोकन कौन सा आधारित होगा? वर्णन अभिलेख, ऑप्शन फोर्थ राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है 87 क्वेश्चन कि नीचे दिए गए कथनों में से कौन से कथन सही है? तो कौन सा जो कथन है वो आपका सही होगा? तो पहला आता है पश्मीना साल बकरी के बालों से बनता है, बिल्कुल सही है। अंगूरो अंगोरा जो है एक प्रकार की ऊन है जो खरगोश से प्राप्त होते हैं, गलत। तो सी है आपका ऊँट की ऊन कारपेट बनाने में उपयोग होती है, बिल्कुल सही है। पश्मीना ऊन खरगोश से प्राप्त होते हैं, रोंग। तो इसमें ए सी आपका सही है, ऑप्शन फर्स्ट राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है 88 क्वेश्चन, नीचे दिए गए लक्षणों के आधार पर जंतु को आपको पहचानना है, एनिमल्स को यहाँ पर पहचानना होगा। सबसे पहले आता है लंबा मेरुदंड रीढ़, बहुत सी मांसपेशियां, आगे को धकेलने के लिए शरीर अनेक वलियों में मुड़ा। तो ऐसा कौन सा होता है? सर्प आपका होता है, स्नेक होता है, ऑप्शन फर्स्ट इसमें राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है 89 क्वेश्चन कि नीचे दिए गए कौन सा कथन सही नहीं है? तो कौन सा जो कथन है वो सही आपका नहीं होगा। तो सही कथन है कि सभी धमनियां ऑक्सीजन समृद्ध रक्त को ले जाती है, ऑप्शन फर्स्ट राइट हो जाएगा। यह आपने पढ़ा भी था कि जितनी भी जो धमनियां होती है तो जो आर्टरीज होती है वो क्या करते हैं, आर्टरीज जो होती है वो ऑक्सीजन को करती है, तो ऑक्सीजन रिच ब्लड, तो इसमें समृद्ध रक्त को वो ले जाती है। तो अब आता है नेक्स्ट आपका क्वेश्चन 90, लास्ट क्वेश्चन है साइंस का आपका विज्ञान का। तो निम्नलिखित में से कौन मिलानों के सही क्रम को निरूपित करता है? तो कौन सा इसमें आपका सही होगा? तो इसमें मैच आपको करना है। सबसे पहले एसिटिक अम्ल, तो एसिटिक जो अम्ल होता है वो सिरके में होता है। लैक्टिक अम्ल जो होता है ये आपका दही में आपका होता है। और ऑक्जेलिक अम्ल जो होता है ये पालक में पाया जाता है। और एस्कॉर्बिक अम्ल जो होता है ये किस में पाया जाता है? नींबू वंश फल में आपका। तो इसमें जो सीक्वेंस आपका सही बना ये बनता है ए का फोर्थ, बी का फर्स्ट, सी का सेकंड, डी का थर्ड। ऑप्शन थर्ड राइट हो जाएगा। चलिए अब आता है नेक्स्ट आपका जो सेक्शन है 90 के बाद। चलिए अब आपका जो सेक्शन स्टार्ट होता है लैंग्वेज फर्स्ट, जो आपकी इंग्लिश की है। तो इंग्लिश के क्वेश्चन हम यहाँ पर करने वाले हैं। लैंग्वेज फर्स्ट में थर्टी क्वेश्चन आपके हो गए, तो 91 से लेकर नाइन्टी वन ट्वेंटी तक जो क्वेश्चन आपके हो गए इंग्लिश लैंग्वेज फर्स्ट आपके होते हैं। कुछ बच्चे लैंग्वेज फर्स्ट में इंग्लिश लेते हैं, कुछ बच्चे लैंग्वेज सेकंड में इंग्लिश लेते हैं। तो हम इसमें पैसेज आपका है नाइन्टी वन से नाइन्टी नाइन तक जो क्वेश्चन हो गए वो इसी पैसेज से आपके बनने हैं। तो क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन यहाँ पर आता है कि language needs of real life situation are fulfilled by, तो ये हो जाएगा learning on the street, option third right हो जाएगा। नेक्स्ट है 92 question, which of the following statement is not true. तो कौन सी स्टेटमेंट सही नहीं है? Shopkeeper are intolerant of incorrect pronunciation, option first right हो जाएगा। नेक्स्ट आता है 93 क्वेश्चन की स्टडी द फॉलोइंग स्टेटमेंट। तो पहली स्टेटमेंट है ए कि at school one learners the language of educated people. फिर है आपकी B, language learn on the street includes the use of slang, ये भी आपकी सही, यानी दोनों स्टेटमेंट सही आपके, ऑप्शन थर्ड राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है 94 question, which part of speech is the underlined word in the following sentence, the kind of language learned in each setting differ to. तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा डिटरमाइनर, ऑप्शन सेकंड राइट होगा। नेक्स्ट आता है 95 question, study the following paras, which part of speech is the underline word, जैसे बट डिलेड अनटाइल अ क्विज, तो इसमें राइट हो जाएगा कंजक्शन, ऑप्शन थर्ड राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है 96 क्वेश्चन है, what does the word motivated mean in the following paras. तो हाईली मोटिवेटेड स्टूडेंट कैन दस, तो राइट आंसर क्या है इसमें इंटरेस्टेड, ऑप्शन फोर्थ राइट होगा। नेक्स्ट आता है question 97, dash in a haphazard way, the word haphazard means, तो हैपहजार्ड मींस क्या होता है अनऑर्गेनाइज्ड, ऑप्शन सेकंड राइट होगा। नेक्स्ट आता है 98 क्वेश्चन है कि the best place to correctly and quickly learn a foreign languages, right answer होगा only the classroom, option first right होगा। नेक्स्ट आता है 99 क्वेश्चन, ए टेक्स्ट बुक, तो a text book control language learning, option first right होगा।
अब आपका सेकंड जो है सेकंड पैसेज अब आपका आता है, ये आपका एक्सट्रैक्ट है जिसमें आपके क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन इसमें आता है 100 कि the cities gardens cliffs and islands so that the earth is, तो राइट है फ्रेंडली, ऑप्शन सेकंड राइट होगा। नेक्स्ट 101 है कि in the extract the poet has compare, तो पोइट जो कंपेयर कर रहा है, तुलना कर रहा है, किसकी कर रहा है, man with the earth, option first right होगा। नेक्स्ट आता है 102 की mood of the speaker in the in all of these lines is, तो इसमें क्या होगा, तो ओ इसमें राइट जो सही होगा वो आता है इसमें आपका जोयज, तो सेकंड ऑप्शन आपका सही होगा। क्वेश्चन नंबर 102 का राइट आंसर क्या आता है, जोयज आपका आता है। चलिए अब नेक्स्ट इससे आगे के क्वेश्चन की ओर अब हम बढ़ेंगे अपना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आता है यहाँ पर, अब आपका अगला जो क्वेश्चन आता है 103 है कि the figure of speech use in the first stanza of the extract is, ये हो जाएगा पर्सनिफिकेशन, ऑप्शन फोर्थ राइट है। नेक्स्ट है 104 the figure of speech used in the paras and wheels the mills is, तो राइट आंसर क्या होगा 104 का है ओनोमेटोपिया, ऑप्शन थर्ड राइट होगा। नेक्स्ट 105 है कि the beautiful dress worn by the earth is made of, तो राइट आंसर हो जाएगा water and grass, option third right होगा। 106 क्वेश्चन है a teacher ask her learners to collect word phrases on various aspect they see and notice in their market and street. Later the learners write the words and phrases according to the category and discuss them in the class. What is this practice known as, तो इस प्रैक्टिस को क्या बोलेंगे, ये बोला जाता है thematic vocabulary learning, option fourth right होगा। नेक्स्ट है 107 what does C L I L stand for, तो सी एल एल I stand की यानी फुल फॉर्म इसकी पूछी गई है, ये होती है content and language integrated learning, option third right होगा। अब है नेक्स्ट आपका 108 क्वेश्चन कि which of the following statement is correct, तो कौन सी स्टेटमेंट सही दी गई है। रिप्रोड ये है आपका receptive vocabulary are words we recognised when we hear और see, and productivity vocabulary are words and we speak और राइट, ऑप्शन सेकंड राइट होगा। नेक्स्ट है 109 question, a teacher divides her class into groups of 4 and reads out a text of about 6 sentences. Learner listen to and jot down important words and phrases. The teacher reads out the text the second time. The learners discuss in groups the jot down words and recreate the text nearer to the one read out by the teacher. What is the task known as? तो इस टास्क को क्या बोला जाता है, ये होता है composition dictation, option first right होगा। नेक्स्ट है 110 intensive reading refers to, right answer हो जाएगा reading a text for detailed information, option first right है।
नेक्स्ट आता है ट्रिपल वन आपका है कि नोइंग अ वर्ड मीन, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा नोइंग अ कि how where and when it is used, option first right होगा। नेक्स्ट आता है one one two, which typology of question does the following question belong to. Imagine you are the narrator of the story, write an entry in your diary about your experience in about hundred words. तो इसमें राइट आंसर आता है आपका कि extrapolation, extrapolative question, option fourth right होगा। नेक्स्ट है one one three, poetry teaching is dash, तो राइट आंसर आ जाएगा for enjoyment and appreciation, option third right है। नेक्स्ट है वन वन फोर है कि लर्निंग आउटकम्स एम इज, तो राइट आंसर है ensuring all the competencies are acquired by learners, option fourth right होगा। अब है नेक्स्ट आपका वन वन फाइव क्वेश्चन है कि a teacher brings a newspaper to her class eight student and ask them to find some advertisement. She then ask them to list out how advertisement are designed and what an advertisement contains, what is the newspaper here. तो राइट आंसर हो जाएगा materials for language learning, option fourth right होगा। नेक्स्ट आता है वन वन सिक्स क्वेश्चन है कि national national curriculum framework 2005 assign supplementary and complementary rules to English language, this means that. तो राइट आंसर हो जाएगा English language teaching should support learning of other language and subject, option first right होगा। नेक्स्ट है one one seven question, a reader uses her prior knowledge, makes semantic cues and syntactic cues, then moves to other more specific information, what model of reading the reader here adopt. तो राइट आंसर आता है top down model, option second right होगा। नेक्स्ट वन वन एट क्वेश्चन आता है इसमें कि drilling is a teaching learning technique और आ स्ट्रेटजी इन डैश, तो ये होता है स्ट्रक्चरलिज्म, यानी स्ट्रक्चरलिज्म, ऑप्शन सेकंड राइट होगा। नेक्स्ट है one one nine question, which of the following statement is true of language learning. तो राइट आंसर है first language support the learning of second language, option second right होगा। लास्ट क्वेश्चन है वन ट्वेंटी कि multilingualism as a resources in education aims at, तो राइट आंसर हो जाएगा making use of language of learners for teaching learning, option first right होगा। अब आता है नेक्स्ट आपका यानी भाग फोर्थ में जो बच्चे हिंदी की लैंग्वेज लेते हैं, पहले यानी लैंग्वेज फर्स्ट क्या आपकी हिंदी, तो पहला क्वेश्चन आता है इसमें भी आपका पहले गद्यांश दिया गया है जिसमें 91 से 99 तक जो क्वेश्चन हो गए वो गद्यांश से आपके बनने हैं। तो पहला क्वेश्चन है कि वनस्पतियां जब सड़ने लगती है तो वातावरण को डैश मिलते हैं, तो वातावरण को क्या मिलती है, सी ओ टू मिलती है, कार्बन डाइऑक्साइड। नेक्स्ट आता है 92 क्वेश्चन कि पौधों और प्राणियों का जीवन एक दूसरे के अस्तित्व के समान आ जाएगा जब हवा में लंबे समय तक डैश है, तो क्या होगा कि कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन का अनुपात समान रहे, ऑप्शन थर्ड राइट होगा। नेक्स्ट है 93, वातावरण का विग्रह और समास होगा, तो वातावरण का वात का आवरण तत्पुरुष, ऑप्शन सेकंड राइट होगा।
नेक्स्ट है श्वास और ऑक्सीजन शब्द है, तो श्वास और ऑक्सीजन जो शब्द होते हैं वो है तत्सम आगत, ऑप्शन फोर्थ राइट होगा। नेक्स्ट 95 है कि लंबे समय तक पद व्याकरण की दृष्टि से है, क्रिया विशेषण है, ऑप्शन फोर्थ राइट है। नेक्स्ट 96 है कि गद्यांश का मुख्य विषय है, तो गद्यांश का मुख्य विषय क्या होता है? ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का संतुलन, O2 और CO2 का बैलेंस आपका होता है, ऑप्शन फर्स्ट राइट होगा। नेक्स्ट 97 है विनिमय का अर्थ है, तो विनिमय का अर्थ या मीनिंग क्या होता है? लेना देना, ऑप्शन थर्ड राइट होगा। नेक्स्ट 98 है हम सांस के साथ, तो हम सांस के साथ क्या करते हैं? ऑक्सीजन लेते हैं और CO2 छोड़ते हैं, ऑप्शन सेकंड राइट है। नेक्स्ट 99 है कि ऑक्सीजन ग्रहण करने में अधिकांश जीवधारियों का जो स्वभाव होता है वो मानव की तरह होता है, ह्यूमंस की तरह आपका होता है। नेक्स्ट है कि 100 से लेके 105 तक जो क्वेश्चन है वो आपको इस काव्यांश से मिलना है। पहले आपको काव्यांश पढ़ना है, देन अपने क्वेश्चन के आंसर देने हैं। तो क्वेश्चन नंबर 100 आता है कि पेट, जो पेट पीठ दोनों मिलकर एक, इसका कारण क्या हो सकता है? कुछ भी भोजन ना करना, ऑप्शन थर्ड राइट होगा। नेक्स्ट है 101 की कलेजे के दो टूक करने का आशय है, कलेजे का दो कूट कर, जो टूक करने का जो आशय होता है वो है कि मन को कष्ट पहुंचाना, ऑप्शन सेकंड राइट हो जाएगा। अब आता है नेक्स्ट क्वेश्चन 102, भिखारी अपनी झोली क्यों फैलाते हैं? जो भिखारी होते हैं वे अपनी झोली क्यों फैलाते हैं? भूख मिटाने के लिए कुछ अन्न चाहता है, ऑप्शन फर्स्ट राइट होगा। नेक्स्ट है 103, मूल शब्द में प्रयुक्त चंद्र बिंदु है, तो चंद्र बिंदु क्या होता है? अनुनासिक होता है, ऑप्शन सेकंड राइट होगा। नेक्स्ट है 104 कि काव्यांश से हमारे मन में उठने वाला मुख्य भाव है, तो वो क्या होता है? करुणा होता है, ऑप्शन थर्ड राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है 105 क्वेश्चन, वह आता है वह सर्वनाम किसका द्योतक हो सकता है? तो वो किसका द्योतक होगा? भिक्षुक का, ऑप्शन थर्ड राइट होगा। नेक्स्ट 106 है कि उच्च प्राथमिक स्तर पर भाषा सीखने का उद्देश्य है, तो भाषा सीखने का उद्देश्य होता है कि भाषा की बारीकी और सौंदर्य बोध को सही रूप से समझना, ऑप्शन सेकंड राइट होगा। नेक्स्ट आता है 107 की ज्ञान से संबंधित अन्य विषयों की समझ का विकास तथा उससे आनंद उठाने की क्षमता का विकास उच्च प्राथमिक स्तर पर भाषा सीखने का आपका होता है। तो इसमें है कि एक महत्वपूर्ण उद्देश्य है, ऑप्शन सेकंड राइट है। नेक्स्ट है 108 पढ़ने का अर्थ है, तो पढ़ने का अर्थ क्या होता है? पढ़कर समझना, ऑप्शन फर्स्ट राइट है। नेक्स्ट आता है 109 कि कविता में कई बार अभी भी का प्रयोग करके बातें रची गई है, डैश बिना रुके चलने वाले किसी कार्य का भाव निकल रहा है या नहीं, प्रश्न डैश की ओर संकेत करता है, तो किसकी ओर संकेत करता है? व्याकरणिक ज्ञान की ओर, ऑप्शन फर्स्ट राइट होगा। नेक्स्ट है 110 उच्च प्राथमिक स्तर पर भाषा सीखने में पाठ्य पुस्तक के अतिरिक्त कौन सी संसाधन सामग्री सर्वाधिक महत्वपूर्ण होती है? तो वो होती है आयु अनुरूप साहित्य, ऑप्शन थर्ड राइट होगा। नेक्स्ट है 111 कि गणित विज्ञान आदि विषयों की कक्षाओं में भी बच्चे भाषा सीखते हैं यह विचार है। तो ये जो विचार होता है ये किसका विचार आपका है? ये है पूर्णतः असत्य है, ऑप्शन फर्स्ट राइट होगा। नेक्स्ट है वन वन टू, उच्च प्राथमिक स्तर पर पाठ्य पुस्तकों में हिंदीतर भाषा को ही जगह मिलनी चाहिए ताकि बच्चे कैसे यानी भाषा का विभिन्न रंगों से परिचित हो सके, हिंदीतर भाषी साहित्य से परिचित हो सके और सामाजिक संस्कृति से परिचित हो सके। तो तीनों के तीनों आपके सही है, ऑप्शन फोर्थ इसमें राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर वन वन थ्री, बच्चे भाषा तब बेहतर तरीके से सीखते हैं जब कब यानी जो भाषा का समृद्ध परिवेश हो, ऑप्शन सेकंड राइट है। नेक्स्ट है वन वन फोर, उच्च प्राथमिक स्तर पर भाषा आकलन की दृष्टि से सर्वाधिक महत्वपूर्ण है अवलोकन, ऑब्जर्वेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन है वन वन फाइव की द्वितीय भाषा की पाठ्यचर्या का एक लक्ष्य है प्राकृतिक भाषा ज्ञान में अर्जित दक्षता के अनुरूप डैश दक्षता प्राप्त करना है। तो कौन सी दक्षता प्राप्त करना होता है? बुनियादी, ऑप्शन फोर्थ राइट होगा। नेक्स्ट वन वन सिक्स है कि भाषा के विभिन्न कौशलों को डैश रूप में पढ़ाने की अनुशंसा की जाती है। तो कैसे यानी एकीकृत करके, ऑप्शन सेकंड राइट होगा। नेक्स्ट आता है वन वन सेवन क्वेश्चन है कि व्याकरण शिक्षण की कौन सी विधि अपेक्षाकृत प्रभावी है? तो कौन सी प्रभावी होती है? आगमन की विधि, ऑप्शन फर्स्ट राइट होगा। नेक्स्ट है वन वन एट क्वेश्चन कि उच्च प्राथमिक स्तर पर भाषा की पाठ्य पुस्तक में रक्त और हमारा शरीर पाठ शामिल करने का विचार डैश से जुड़ा है। तो किससे जुड़ा होगा? हिंदी भाषा के विभिन्न रंगतों से, ऑप्शन थर्ड राइट होगा। नेक्स्ट होगा वन वन नाइन कि त्रिभाषा फार्मूला भारत की डैश की चुनौतियां और डैश को संबोधित करने का एक प्रयास है। तो किसका प्रयास करता है? भाषा स्थिति और अवसरों का, ऑप्शन फोर्थ राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है वन ट्वेंटी कि लिखने की क्षमता का विकास बोलने, सुनने और पढ़ने की क्षमता की संगति में होना चाहिए, यह विचार है। तो यह विचार कैसा होता है? पूर्णतः सत्य है, ऑप्शन सेकंड राइट हो जाएगा। अब चलिए नेक्स्ट आपका आता है लैंग्वेज, जो लैंग्वेज आपकी है भाषा सेकंड आपकी है जिसमें इंग्लिश का आपका है ये पार्ट फिफ्थ होता है। तो यहाँ पर भी आपके थर्टी क्वेश्चन आपके हो गए, देन आपके हिंदी के क्वेश्चन आएंगे। तो पहले जो आपका है तो यहाँ पर पैसेज आपका दिया गया जिसमें वन ट्वेंटी वन से लेकर वन ट्वेंटी एट तक जो क्वेश्चन हो गए वो इसी पैसेज से आपको मिलने वाले हैं। तो पहला क्वेश्चन आता है वन ट्वेंटी वन का है कि we should not despise the savage tribe because they are we are no less superstitious than they are. तो ऑप्शन फोर्थ इसमें राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है वन ट्वेंटी टू कि which of the following है the scientific basis for it. तो राइट आंसर क्या होगा इसमें है कि Fridays are as good as other days, तो ऑप्शन फोर्थ राइट होगा। नेक्स्ट है one twenty three question who believe in superstition, तो इसमें भी राइट आंसर है all tribals and some civilised nation, option fourth right हो जाएगा। नेक्स्ट आता है वन ट्वेंटी फोर क्वेश्चन है कि स्टडी द फॉलोइंग स्टेटमेंट, जैसे पहला है कि ancient Greeks were superior to other European nation. फिर है बी, दूसरी स्टेटमेंट जो है कि science help us fight superstition. तो इसमें ए आपकी गलत होगी, बी सही आपकी होगी, तो ऑप्शन सेकंड राइट हो जाएगा। नेक्स्ट 125 क्वेश्चन है which part of speech is the underline word in the following sentence on the whole that is true. तो इसमें हो जाएगा ये जो दैट है ये आपका प्रोनाउन है, ऑप्शन सेकंड राइट है। नेक्स्ट 126 है कि identify the part of speech of the underline word in the following sentence it is often held that as a principle. तो ये होता है आपका एडवर्ब, ऑप्शन सेकंड राइट हो जाएगा। नेक्स्ट 127 क्वेश्चन है fill in the blank in the following sentence. तो dash is opposite in meaning to the word superior. तो इसके अपोजिट कौन सा वर्ड आता है, इंफीरियर, ऑप्शन थर्ड राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है 128 कि the statement which best sum up the passage is. तो राइट है कि इसमें irrational beliefs decline with the advancement of science, option second right होगा। अब फिर से आपका एक पैसेज आता है जिसमें 129 से लेकर 135 तक क्वेश्चन आपके बनते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 129 आता है कि what does a common, question क्या है, what does a common man choose to wear a seat belt. तो इसमें है कि he wants to protect himself, यानी जो सीट बेल्ट बांधता है वो क्यों बांधता है, यानी अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए वो सीट बेल्ट लगाता है। अब आता है नेक्स्ट 130 क्वेश्चन है कि स्टडी द फॉलोइंग स्टेटमेंट। पहली स्टेटमेंट है though it is very dangerous some people don't quit smoking. तो इसमें ए स्टेटमेंट सही है, बी है whether or not to drink alcohol is not a health decision, wrong. तो इसमें ए सही होगी, बी आपकी रॉन्ग है, ऑप्शन फर्स्ट राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है 131 question, which of the following pieces of advice can be easily ignored by the people. तो इसमें राइट आंसर है don't drive a motor bike, option fourth right है। नेक्स्ट आता है 132 question, which part of speech is the underline word in the following sentence yet we are all making a whole range of decision. तो राइट आंसर है कंजक्शन, ऑप्शन सेकंड राइट होगा। नेक्स्ट है 133 question, which part of speech is the underline word in the following sentence understanding this process is crucial. तो इसमें राइट आता है डिटरमाइनर, ऑप्शन फर्स्ट राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 134, smokers run double the risk of contracting heart disease. तो वर्ड जो वर्ड आपको दिया गया कॉन्ट्रैक्टेड, तो इसका मतलब यहाँ पर क्या है, तो वो है कैचिंग करना, कॉन्ट्रैक्ट यानी कैचिंग करना, ऑप्शन थर्ड राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है 135 question, an example of limited area of health is, तो taking medicine, option fourth right होगा। नेक्स्ट 136 क्वेश्चन है, a teacher ask a learner to discuss in groups of four, jot down ideas and then develop them in an outline to write a paragraph. Learners then edit the paragraph into a final draft. Which strategy of writing does the teacher follow here? तो राइट आंसर इसमें आ जाएगा process approach, option second right होगा। नेक्स्ट है 137 क्वेश्चन की ट्रांजैक्शनल लिसनिंग। तो ट्रांजैक्शनल लिसनिंग क्या होता है, lay emphasis on conveying information, option first right है।
नेक्स्ट है 138 क्वेश्चन की काप स्टैंड फॉर, तो काप जो है उसकी फुल फॉर्म यहाँ पर पूछी गई है, तो फुल फॉर्म होती है cognitively advanced language proficiency, option second right है। नेक्स्ट है 139 की a task in the task based language learning means dash, तो राइट आंसर हो जाएगा an activity where the target language is used by the learner for a communicative purpose, option first right है। नेक्स्ट आता है 140 क्वेश्चन है कि according to national curriculum framework 2005 which one of the following is not an objective of language teaching learning, तो राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा to know history of languages, option fourth right है। नेक्स्ट है 141 क्वेश्चन कि which one of the following is not true of language learning, तो राइट आंसर है कि grammatical rules are important for learning a language, option second right होगा। नेक्स्ट आता है 141 क्वेश्चन कि which is an effective way of teaching learning grammar, तो राइट आंसर यहाँ पर आता है कि presenting grammar form in a natural discourse then exploring how to form is made and used, option second right है। नेक्स्ट आता है 143 कि what status is given to English language in the Indian constitution, तो राइट आंसर हो जाएगा associate official language, option second right है। नेक्स्ट आता है 144 क्वेश्चन की a language teacher ask learners to write a paragraph on scarcity of water, learners gather information from science and social science books, science and social science books and other sources before writing such a task aims at. तो सच जो टास्क आपको मिला ये इसका क्या होता है, ये आपका है कि achieving language learning across the curriculum, option third right होगा। नेक्स्ट है 145 question which one of the following is not an assessment tool for language learning, तो ये राइट आंसर हो जाएगा रिलिया, ऑप्शन फोर्थ राइट है। नेक्स्ट आता है 146 क्वेश्चन कि teaching a novel is to promote, तो राइट है इसमें कि reading for pleasure, option first right होगा। नेक्स्ट है 147 क्वेश्चन कि story telling as a strategy in language teaching is aimed at dash, तो राइट आंसर हो जाएगा engaging learners with language, option third right होगा। अब आता है नेक्स्ट आपका क्वेश्चन 148 की input hypothesis refer to, right answer यहाँ पर आता है कि the relationship between what the learner is exposed to of a language and language acquisition, option first right होगा। नेक्स्ट है 149 क्वेश्चन कि which one of the following makes the communication a cyclic process, right answer है फीडबैक, ऑप्शन थर्ड राइट होगा। लास्ट क्वेश्चन आपका इंग्लिश का 150 है कि top down process of reading, तो ये होता है proceed from whole to part, option first right होगा। चलिए अब आता है नेक्स्ट आपका सेक्शन है भाग फिफ्थ, जिसमें आपका हिंदी का सेक्शन आता है, भाषा सेकंड, लैंग्वेज सेकंड आपके हिंदी, जहां पर आपको 120 से 150 तक क्वेश्चन आपके हो गए। तो इसमें जो क्वेश्चन आपका है 121 से लेके 128 तक जो क्वेश्चन आपका ध्यान से आपके बनने वाले हैं। तो पहला क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर 121 कि धन उपार्जन में संधि करने पर शब्द बनेगा, तो धन उपार्जन में जब संधि करने पर जब शब्द बनता है वो बनेगा धनोपार्जन, ऑप्शन फोर्थ राइट होगा।
नेक्स्ट आता है 121 क्वेश्चन 22 कि आज पूरा जीवन दर्शन बदल गया है, उक्त कथन का जो आशय है, तो इसका जो आशय मीनिंग है वो क्या आया कि आज जीवन के प्रति दृष्टिकोण में बदलाव आ गया है। ऑप्शन सेकंड राइट है। नेक्स्ट है 123 क्वेश्चन कि प्राचीन काल में जीवन का वास्तविक लक्षण क्या माना गया था, यानी पुराने समय की इसमें बात की गई है कि जीवन का जो रियलिटी जो गोल था वो क्या होता था, तो वो होता था नैतिक और आध्यात्मिक विकास। ऑप्शन फोर्थ राइट है। नेक्स्ट है 124 क्वेश्चन की जघन्य शब्द का अर्थ नहीं है, तो जो अर्थ नहीं है वो है जांग से संबंधित। ऑप्शन फोर्थ राइट होगा। नेक्स्ट है 125 क्वेश्चन, हमारे मानवीय संबंध पीछे छूटने का कारण है, तो पीछे छूटने का कारण क्या है? धन कमाने की अंधी दौड़। ऑप्शन थर्ड राइट होगा। नेक्स्ट आता है 126 क्वेश्चन कि मानसिक तनाव की व्याधियों के कारण लेखक ने क्या माना है, तो जो लेखक है उसने क्या माना है? किसी भी प्रकार का धन कमाने की इच्छा। ऑप्शन सेकंड राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है 127 क्वेश्चन, उस शब्द युग्म को पहचानिए जो शेष से भिन्न हो, डिफरेंट हो, जैसे चोरी और डकैती। ऑप्शन सेकंड राइट होगा। नेक्स्ट है 128 क्वेश्चन कि किस दौड़ को अंतहीन माना गया है, तो कौन सी दौड़ को अंतहीन माना गया है? किसी भी प्रकार धन जोड़ने की। ऑप्शन थर्ड राइट होगा। अब यहाँ पर दोबारा से आपका एक गद्यांश आता है जिसमें 129 से लेकर 135 तक क्वेश्चन आपके बनेंगे। तो पहला क्वेश्चन आता है 129 कि सुख साधन का जो विग्रह और समास है वो क्या होगा? कि सुखों के साधन तत्पुरुष आपका होगा। ऑप्शन सेकंड राइट है। नेक्स्ट है 130, वह अशिक्षित शिक्षित व्यक्ति से अच्छा है जो, तो कौन सा अच्छा होगा? पहला ऑप्शन इसमें राइट होगा, दयालु और सच चरित आपका हो। ऑप्शन फर्स्ट राइट होगा। नेक्स्ट है 131 क्वेश्चन की अच्छी शिक्षा की विशेषता नहीं है, तो कौन सी विशेषता नहीं होगी? अनुत्तरदायी बनाना। ऑप्शन थर्ड राइट होगा। नेक्स्ट 132 क्वेश्चन है कि अधिकारों और कर्तव्यों के विषय में सुशिक्षित व्यक्ति, तो सुशिक्षित व्यक्ति क्या होता है? दोनों का बराबर ध्यान रखता है। ऑप्शन थर्ड राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है 133 क्वेश्चन, हमारे कुछ अधिकार और कर्तव्य भी है, उपयुक्त वाक्य किस प्रकार का है? तो जो वाक्य होता है सरल वाक्य आपका होता है। ऑप्शन फर्स्ट राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है 134 क्वेश्चन कि कौन सा शब्द अनुपसर्ग से नहीं बना है, तो कौन उपसर्ग से यानी अनपढ़ आपका नहीं बना है। ऑप्शन सेकंड राइट होगा। नेक्स्ट है 135 क्वेश्चन, मनुष्य तभी सुखी कहा जा सकता है जब, कैसे, यानी उससे आत्मिक ज्ञान होता है। ऑप्शन फोर्थ राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है 136 क्वेश्चन आता है कि पाठ से तीनों प्रकार की संज्ञाओं के उदाहरण खोज कर लिखिए, अभ्यास प्रश्न डैश का उदाहरण है, तो किसका उदाहरण होगा? संदर्भ में व्याकरण का। ऑप्शन फर्स्ट राइट होगा। नेक्स्ट आता है 137 क्वेश्चन कि उच्च प्राथमिक स्तर पर बच्चे की भाषा क्षमता का आकलन करने की दृष्टि से सबसे कमजोर प्रश्न है, तो सबसे कमजोर प्रश्न क्या होता है? लेखक ने अपने जीवन की किन दो घटनाओं को महत्वपूर्ण बताया है। ऑप्शन थर्ड इसमें राइट होगा। नेक्स्ट आता है 138 क्वेश्चन कि हिंदी भाषा शिक्षक के रूप में सर्वाधिक महत्वपूर्ण है, तो महत्वपूर्ण क्या होगा? भाषा की शिक्षा, शास्त्रीय समझ। ऑप्शन सेकंड राइट है। नेक्स्ट है 139 क्वेश्चन की भाषा शिक्षण के संदर्भ में सतत और व्यापक आकलन के लिए सर्वाधिक महत्व बिंदु है। तो महत्व बिंदु क्या होता है? बच्चों के भाषा प्रयोग का निरंतर अवलोकन। ऑप्शन फर्स्ट राइट होगा। नेक्स्ट है 140 क्वेश्चन कि आठवीं कक्षा में मुद्रित पढ़ते समय परेशानी का अनुभव करता है, संभवतः मुदित डैश से ग्रस्त है। तो किससे ग्रस्त होता है? डिसलेक्सिया से। ऑप्शन फोर्थ राइट होगा। नेक्स्ट 141 है कि प्रारंभिक स्तर पर हिंदी भाषा की पाठ्य पुस्तक का निर्माण करते समय इस बात का ध्यान रखा जाए कि पाठ, जो पाठ है वो कैसा है कि कुछ पूर्व पूर्व निर्धारित संदेशों को पहुंचाने के उद्देश्य ना रखते हो। ऑप्शन थर्ड राइट होगा। नेक्स्ट 142 है कि बच्चों में पठन के प्रति रुचि जागृत करने के लिए पाठ्य पुस्तक के अतिरिक्त डैश सामग्री का विकास किया जा सकता है। तो किसका विकास किया जा सकता है? पूरक का। ऑप्शन सेकंड राइट होगा। नेक्स्ट 143 है कि भाषा के नियमबद्ध प्रवृत्ति को पहचानना और उसका विश्लेषण करना उच्च प्राथमिक स्तर के भाषा शिक्षण का एक उद्देश्य उद्देश्य है। तो कौन सा उद्देश्य है? महत्वपूर्ण। ऑप्शन फर्स्ट राइट होगा। नेक्स्ट 144 है कि कक्षा आठ के बच्चों की पठन अवबोधन क्षमता का विकास करने में सहायक है। तो कौन सहायक होता है? क्लोज परीक्षण। ऑप्शन सेकंड राइट होगा। नेक्स्ट है 145 क्वेश्चन की उच्च प्राथमिक स्तर पर बच्चों के भाषा विकास की दृष्टि से सबसे महत्वपूर्ण है तो वो होता है श्रुतलेख। ऑप्शन सेकंड राइट होगा। नेक्स्ट आता है 146 क्वेश्चन की पढ़ने का जो संबंध है वो डैश से है, तो किससे होता है? अर्थ से, मीनिंग से। नेक्स्ट 147 है कि उच्च प्राथमिक स्तर पर हिंदी भाषा की पाठ्य पुस्तकों में अन्य विषयों के पाठों को स्थान देने का एक महत्वपूर्ण उद्देश्य होता है, वो है आपका हिंदी की पाठ्य पुस्तक को समावेशी बनाना। ऑप्शन फोर्थ राइट होगा। नेक्स्ट 148 क्वेश्चन है कि बच्चों में जन्मजात भाषिक क्षमता होती है, इसको एक शिक्षण शास्त्र पक्ष है कि पर्याप्त अवसर मिलने पर बच्चा, तो बच्चा क्या करता है? पढ़ना लिखना जल्दी, इसमें जो जो आपका अवसर मिलने पर बच्चा क्या करता है, जो नई नई जो लैंग्वेज होता है उसे आसानी से सीखेगा। ऑप्शन फर्स्ट सेकंड राइट होगा। नेक्स्ट 149 क्वेश्चन यहाँ पर आता है कि वाणी अस्थायी होती है और डैश भाषा की तुलना में काफ़ी तेजी से बदलती रहती है लिखित में। नेक्स्ट लास्ट क्वेश्चन है 150 कि उच्च प्राथमिक स्तर पर भाषा सीखने का एक महत्वपूर्ण उद्देश्य है, तो उद्देश्य क्या होता है? पठित सामग्री का तार्किक विश्लेषण करना। ऑप्शन फर्स्ट राइट हो जाएगा। चलिए ये आपने पूरा पेपर अपना कवर कर लिया, सारा पार्ट हमने यहाँ पर देख लिया। जो बच्चे चैनल पर नए हैं वो चैनल सब्सक्राइब करके रखें, वीडियो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you.